में आप्स थोड़ी दे पढ़े स्वातंतर वीरजावर्कर का जिक्र रहे थे स्वाथंतर वीर जावर्कर एक थेANS अपने लिखित में पुन्य भूमी और पित्र भूमी और जबender की बात करते हैं तब में नहीं है सिर्फ पित्र भूमी है उनके साथ टकराव बना रहेगा वो अलग-अलग धर्मों का जिक्र करते हैं और फिर ये बात कहते हैं आप इसके बारे में क्या सोचते हैं इतिहास के विद्यारती होने के नाते आप सौतन तरवीष सावरकर से, गांधी से, जिनह से, शुभाष बाबू से, हिटलर से, चर्चिल से, सहमत असे मत हो सकते हैं मेरा विशह ही नहीं है सावरकर को लेके, नहरू को लेके, गांधी को लेके, मेरा ये विशह उनके योगदान, कि वो क्या कर सकते थे, उन्होंने क्या क्या क्या, क्या उन्होंने नहीं क्या, ये है ही नहीं मेरा कहना है खानदान के बड़े थे भाईया आज जो हम हैं वो पीछे खड़े थे भाईया वो कुछ कर रहे थे मैं नहीं था चालिस में मुझे नहीं पता कि किन परिस्थितियों में उन्होंने पत्र लिखा या नहीं लिखा वो सो कॉल्ड खत मुझे पता नहरू जो है वो लंदन में पढ़े होने की वज़े से माउंट बेटन के निकट थे या किसी और कारण से निकट थे और मैं पढ़ना भी नहीं चाहता मैं और खराब बात बोल रहा हूं लल्लें टॉप पे जितने लोग सुनना है ये लाखों लोग हम सब लोग हमारे माता पिता के सयोग से बने हैं पर क्या हमने कभी उन बारे में कलपनाई की नहीं की एक नैतिक मरियादा है भाईया एक नैतिक मरियादा है कि 47 में ऐसे हुए हो थे अब यहां आए हो थैंक्यू वेरी मुच आपने बहुत अच्छा काम करा ताउ जी आप बहुत अच्छे थे फूपा जी आप बहुत अच्छे थे चाचा जी आपने भी टीक काम किया आई आगे बढ़ते है पीछे मुड़के चाचा ने ऐसे कर दी इसमारे ना हो पाए ताउ जी भूल गये ना रख पाए ये बुआ ना अचान ना रखा रोटी खाडी का अरे क्या बखवास चलने ये भाई आगे बढ़ो भाई 24 गंटे आपका पूरा इतिहास का विमर्ष यह है अतीतिक आपका इतिहास का विमर्ष है तो मैं इस बात से नाराज हूँ इस बात से मुझसे लोग न और दुरभाग्य क्या ये है कि मूर्ख होना बुरा नहीं है वो परमात्मक की परियोजना है धूर्थ होना बुरा है ये सब राजनेतिक धूर्थ हैं ये राजनेतिक मूर्ख नहीं है इनको सबको पता है कि सावर करने क्या किया है इनको सबको पता है नहरू का क्या यूग लेकिन ये जान पूछ के चुकि इनकी इड्रेस होती है बेटेने ये पता नहीं है कि जिस यूरिया के पानी को दूद बनाके तुम बेशना चाहते हो उससे एक नवजात शिशु का लिवर कट रहा है चेतना का लिवर कट रहा है उसका तुम तुम मर जाओगे भोग भाग के इसको वो जीवन पर किटनी लेके घूमता रहेगा लिवर लेके घूमता रहेगा ट्रांस्प्रांट के लिए मुझे इसका गुसा आता है ये गुसा प्रकट हो जाता है तो लोग नाराज जाते हैं और उस नाराजगी के नुकसान में जहलता रहता हूं अकसर जहलता रहता अभी है, मैं जानता हूं उनको, ऐसे कई मुख्यमंत्रिय हैं, जिनके standing instructions हैं, कि वो नहीं आना चाहिए, मैं तो जाता ही नहीं, सरकार के program में तो जाता ही नहीं, rare ही कभी जा पाता हूं, जो बहुत ज़्यदा आवश्यक हो, किसी का कहना सुनना हो, वो खुद व्यक्ती कह रहा हो, जो सरकार में है, कि साफ हमारे लिए कर देजिए, क्योंकि पता है कि डोल है डमरू है बज़ेगा तो भीड़ाएगी मेलने तो कौन आएगा उसको कौन सुने का खड़े हो कि उसकी कॉंस्टुट्टेंसी में उसको जनते ही है लोग बाग पहले क्या कर चुका है उसकी तो रैली में याद मी नहीं आता है तो उसको बुला लो यह खड़ा हो जाएगा लोग आ जाएंगे तो फिर मैं अपनी बात कहलूँगा आदर रहनी यह भाई साव आए है भाई साव पर तो सरस्पती की बड़ी कृपा है दोनों बाते मुझे पता हैं नहीं पता तो उसको नहीं बतानी है बाकि तो भाई साव हमने अच्छा किया है वो अपनी बात उसे बोल ली है तो मुझे बुला लेता है तो ऐसे बहुत सारे लोग है और उनका नाराजगी मुझे से नहीं है उनकी नाराजगी दरसल महंगा मामला है सच सुनना बहुत मुश्किल है, कहना असान है सच सुनना, सच सुनना, सच कहना, सच सुनना बहुत महंगा है, कहना भी बहुत महंगा है, सुनना भी महंगा वक्ता शोता चे दुरलभा जो आरीच कहता है रावन से अप्रियस्य पत्थस्य हे राजन हे राजन तुझे ऐसे लोग मिल जाएंगी तो लगातार तेरे से प्रिय बोले मैं तुझ देखता था ना मैंने देखा ये 20 लोग बैठे है और एक आदमी घुसा को अच्छा करे तो मैं तो कुमार ने ता हुसको मैं रिट्वीट किया था हा सर वही है सिर्फ इस लिए के सीम की निगा बने रहे हैं दिल्ली कमिशनर कमिशन मिल जाए कैसी लोग किसके लिए किस दो रोटी में समस्या है मेरे जैसा आदमी क्यूं करेगा यह जो करते मैं उनके कई बार सुचता हूँ क्यूं करते हैं जिसे मैं पत्रकारों से अक्सर कहता हूँ कि एक कस्वे में जो बारे हजार का है वहाँ एक प्रादेशिक अखबार का समवाद दाता जिससे कॉलम में इंच में मिलके पैसे मिलते है वो अगर दरोगा के साथ बैटके थोड़ी मांडवाली करता है तो मैं उसका अपराद क्षमा कर दूँगा जोकि उसको मा का चस्मा बनवाना है बेहन की शादी करनी है बच्चों को पढ़ाना उसको पैसे अख़बार इतना नहीं देता पर जो चैनलों में बड़े-बड़े चहरे लेके तीन-तीन-चार-चार क्रोड रुपे साल की डील लेते हैं वो जब चाटते हैं तो मेरे को मन कहा तो कहां जाके ले जाएगा इसे कहां मरेगा जाके भाई अब तो तुझे तेरे शोताओं ने दर्शकों ने यहां पहुचा दिया कि तुझ जीवित रहेगा मरेगा नहीं जो ममता कहानी जाशंकर प्रसाद की जिसमें पैसा लेके अंदर गुस्ता है तो ममता कहती है विपद के लिए आपद के लिए तो कहती है विपद के लिए आपद के लिए क्या प्रत्वी पर कोई हिंदू इस भूब्राग पर नहीं बचेगा जो हम मा पिता पुत्री को एक मुठी भिक्षान ने दे सके पिता जी मैं सदा यही सोचता हूँ कि क्या ले लोगे क्या कर लोगे इडी लगा दोगे जेल डाल दोगे कारकम कैंसिल करा दोगे क्या कर दोगे मेरे जीवन चलाने लाएक तो मुझे रोटी मिलेगी बाकी वैसन मुझ में है नहीं कोई जिसके दरवाजे गाउंगा वोई खिलाएगा यह आत्मबल क्यो नहीं है इस आत्म्बल की क्षिंटा प्यांकरोश है यह तो बहुत होता है जो आप ने का यह तो होता ही है सरकारी प्रोग्रामा में होता है उन्हें मत बुलाईए और ऐसा ही नेता करते हैं नीचे अधिकारी भी डरा हुआ है यह रब देजनी पता नहीं क्या बोल जाएं और यह तो अक्सर ही होता है कि कारकुमा में जाओ तो वो कहता ही है सरकारी जो आईएस होता है कलेक्टर वालेक्टर भी सब थोड़ा सा जरा थोड़ा सा जरा देख लेना